बच्पन से काफी बार हम सुनते हैं कि थंड के मौसप या सर्दी खासी में थंडी चीज़े नहीं खानी चाहिए खास कर डेली प्रोडक्स खाने के लिए मना किया जाता है इसके पीछे में कारण है कि आईस्क्रीम खाने से बोडी थंडी हो जाती है उससे recovery slow हो जाती है काफी लोग ऐसा भी मानते है कि सर्दी में आइस्क्रीम खाने से कफ ज्यादा हो जाता है पर क्या ये बात सच है आइस्क्रीम खाने से स्र्दी खासी बढ़ती है? काफी लोगों को ऐसे सवल आते हैं इसलिए आज के वीडियो में हम इसका जवाब जानेंगे लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अबडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सबस्क्राइब करना ना भूले होंग कॉंग के मेडिकल रीसर्च के अनुसार सर्दी खासी में आइस्क्रीम अवाइट करने का कोई रीजन नहीं है उसके सिवा कुछ रीसर्चर्स के अनुसार सर्दी में आइस्क्रीम खाने से या अपने डाइट में कुछ चेंजिस करने से कोई नुकसान नहीं होता है बलक कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको दो से ज्यादा हफते तक खासी या सर्दी के सिंटम्स होते हैं किसी भी इल्डनेस का टाइम पीरियर्ड वाइरस और जर्म्स के कारण अफेक्ट होता है उसके सिवा कुछ nutritional deficiency के कारण सर्दी खासी के infections चली होते हैं जैसे कि लोगों में vitamin A और vitamin D की deficiency होने से frequent respiratory infections होते हैं इसलिए scientist के अनुसार सर्दी खासी में dairy products या ice cream खाने से कोई नुकसन नहीं होता है काफी doctors ये भी मानते हैं कि dairy products खाने से कफ बढ़ता है लेकिन इस बात को support करने के लिए कोई evidence नहीं है जैसे अमने देखा कि सर्दी खासी बढ़ने की वजब virus या immune system कमसोर होने का कारण हो सकता है इस topic पे information collect करते वक्त पता चला कि tonsillets surgery के बाद ice cream खाने के लिए बोला जाता है लेकिन कोई भी ice cream खाने से पहले clear liquid पीने का advice दिया जाता है उसके बाद आप plain ice cream खा सकते हैं चौकलेट toppings और कोई और flavor का ice cream नहीं खा सकते हैं throat को आराम मिलने के लिए plain थंडी चीज़े खाने को कहा जाता है इस बात पर से पता चलता है कि सर्दी खासी मैं ice cream खाने से नुकसान नहीं होता है पर याद रखे ज्यादा strong flavor वाला ice cream खानी खा रख होगा तब आपके इस वीडियो पे क्या views है वो हमें comment में ज़रूर बताए और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तिस लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवाद